दोस्तों, आज हम यही समझते हैं कि नाई मतलब हज्जाम यानी बाल काटने वाला, लेकिन ऐसा नहीं है। नाई समाज का इतिहास काफी गौरवशाली रहा है। प्राचीन भारत में नाई ब्राह्मण वर्ण में आते थे और इनका काम सिर्फ बाल काटना ही नहीं बल्कि इससे कहीं ज्यादा था। आइए जानते हैं nai jati ka itihas, नाई शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। नमस्कार दोस्तों, मैं BOSEAJEY स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का BOSEAJEY चैनल में। नाई समाज को हम नाई, सेन, सविता समाज, मंगला समाज इत्यादि से भी जानते हैं। बाल काटने वाले को हम अंग्रेजी में हेयर ड्रेसर कहते हैं। आज यह कोई जरूरी नहीं कि हेयर ड्रेसर नाई जाति के ही हैं, दूसरे धर्म जाति के लोग भी अब इस धंधे में काम कर रहे हैं। दोस्तों, प्रत्येक क्षेत्र में नाई के लिए अलग नाम है। पंजाब में नाई को प्यार से राजा कहा जाता है। हिमाचल प्रदेश में कुलीन, राजस्थान में खवास, हरियाणा में सेन समाज या नपित समाज, राजा, उस्ताद और दिल्ली में नाई को ठाकुर या सविता समाज कहा जाता है। मुस्लिम नाई को हज्जाम कहा जाता है। नाई शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, न्यायी से नाई कैसे बना? दोस्तों, श्री तुलसी प्रसाद ठाकुर इस कुल को न्याय कुल बतलाते हैं। नाई शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के न्याय से मानी गई है, जिसका हिंदी अर्थ है नेतृत्व करने वाला, अर्थात वह जो समाज का नेतृत्व करे या न्यायी न्याय करे। nai samaj ka itihas। ब्राह्मण है नाई। प्राचीन काल में जो बड़े विद्वान व तर्कशास्त्र के जानने वाले थे, उनका नाम न्यायी रखा गया था। इसका बिगड़ा हुआ रूप नाई या नाई होता है। इनकी विद्या बुद्धि के कारण लड़के लड़की का विवाह, शादी सगाई आदि इन्हीं की सहमति के अनुसार होते थे। आइए जानते हैं उन तथ्यों को, इससे साबित होता है कि नाई ब्राह्मण वर्ण के हैं। नंबर एक, विवाह संस्कार में मुख्य नेता न्यायी होता है, जो कन्या के लिए वर खोजता है, वर की योग्यता की बहु विधि परीक्षा करता है और वागदान संस्कार करता है। साथ ही प्रत्येक कार्य उसी की सहमति से होता है। इसी कारण सबसे प्रथम नाई को पंच वस्त्र पहनाए जाते हैं। वेद में अनेक स्थानों पर नाई को सविता कहा गया है।
नंबर दो, ब्राह्मण निर्णय के अनुसार नाई पांडे कान्यकुब्ज ब्राह्मणों का एक भेद है जो विद्याहीन था। वह एक उस्तरा व कटोरी की पूजन करता था, जो परस्पर खुद की जाति वर्गों में हजामत भी करने लगा, जिससे वह नाई पांडे कहलाने लगे। इस तरह यह लोग परस्पर हजामत करते कराते अन्य उच्च जातियों की भी अन्य उच्च जातियों को की भी नाइयों की तरह हजामत करने लगे। ये लोग उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद, कानपुर तथा प्रयाग आदि जिलों में हैं। नंबर तीन, इतिहासकार एच एच रेसी की पुस्तक the tribes and caste by Racy के अनुसार the caste is clearly of functional group format in probability from the respectable caste, अर्थात नाई जाति कदाचित उच्च जाति के परिवारों से बना हुआ परिश्रमी समुदाय है। नंबर चार, लोक व्यवहार में तो अभी तक यह देखने में आता है कि कान्यकुब्ज ब्राह्मण जो उत्तम ब्राह्मणी में गिने जाते हैं, एक दूसरे ब्राह्मण के हाथ का नहीं खाते, परंतु नाई का छुआ खा लेंगे। राजपुताने में तो नाई के हाथ की कच्ची रसोई चटनी खाते थे और ब्राह्मण के समान उनके रसोई घर के कर्ता धर्ता यही नाई भी होते थे। नंबर पाँच, संपूर्ण पवित्र कार्यों में नाई का सर्वत्र ही प्रवेश है। जहाँ कहीं भी ब्राह्मण का काम होता है वहीं वहीं नाई भी साथ साथ रहता है। कोई भी ऐसा शुभ कर्म नहीं जिसमें ब्राह्मण और नाई साथ न हो। नंबर छः, वेद छुरे को ब्रह्मा को उपमा देता है और नाई को बृहस्पति, अग्नि, वायु, इंद्र आदि के जीवन कल्याण, सुख और आयु का धारण करने वाला और पोषण करने वाला बताया है। नंबर सात, प्रथम अखिल भारतवर्षीय नाई जाति महासम्मेलन आगरा में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ। मद्रास निवासी श्री पंडित एस एस आनंदम महाशय ने अपने व्याख्यान में कहा कि दक्षिण भारत में हम अपने आप को अमात्य ब्राह्मण कहते हैं। हमारे सजाति मनुष्य दक्षिण भारत में राज करने वाला पांड्या, चोला और चेरा राज्यों के राजाओं के यहाँ अति उच्च पदों पर नियुक्त थे। नंबर आठ, शर्म ब्राह्मणस्य गृहम सूत्र में लिखा है कि शर्मा ब्राह्मण की उपाधि है। पूर्व काल में नाई की भी शर्मा उपाधि थी। नंबर नौ, जब विवाहिता कन्या ससुराल जाती थी तो नाई की स्त्री उसके साथ जाती थी और यही नाई की कन्या पतिगृह को जाती थी तो उसके साथ ब्राह्मणी जाती थी। दोस्तों, ये थे प्रमाण जो नाई जाति को उच्च जाति बनाता है।
क्या नाई चिकित्सक थे? जी हाँ, अथर्ववेद में लिखा है कि अदिति अर्थात अखंड और ठीक फौलाद का बना हुआ हो, छुरा से केस काटे, जल के साथ भिगोए और दीर्घायु और सबका कल्याण करने के लिए चिकित्सा करो। पहले कुछ अपने पास कैंची आदि रखकर लोगों के घायल अवस्था में उनके बालों की सफाई करके महरम पट्टी का कार्य किया करते थे। ये लोग राजा के महल पर अधिकतर अपनी सेवा देते थे। इन्हें आयुर्वेदिक या सिद्ध डॉक्टर कहा जाता था। इनके परम गुरु धन्वंतरी और चरक थे। ब्रिटिश काल में एलोपैथी चिकित्सा आने, शिक्षा को बढ़ावा मिलने और बालों को कटवाने का फैशन बन जाने के कारण इन डॉक्टरों का विभाजन दो भागों में हो गया, शिक्षित डॉक्टर, अशिक्षित डॉक्टर। समय बीतने के साथ यह शिक्षित डॉक्टर नाई कहलाए जाने लगे। दोस्तों, एक सवाल और है, क्या नाई क्षत्रिय है? नंद वंश प्राचीन भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली एवं महान नाई राजवंश था, जिसने पांचवी चौथी शताब्दी ईसा पूर्व उत्तरी भारत के विशाल भाग पर शासन किया था। नंद वंश की स्थापना प्रथम चक्रवर्ती सम्राट महापद्मनंद ने की थी। भारतीय इतिहास में पहली बार एक ऐसे साम्राज्य की स्थापना हुई जिसकी सीमाएं गंगा के मैदानों को लांघ गई। जैन ग्रंथों में लिखा है कि समुद्र तक समूचा देश मंत्री ने अपने अधीन कर लिया था। नंदों की सेना में दो लाख पैदल, बीस हजार घुड़सवार, दो हजार घोड़े वाले रथ और तीन हजार हाथी थे। ये था नाई जाति के बारे में डिटेल से वीडियो। दोस्तों, अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल BOSEAJEY को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।